नवस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर शीशम, हम बात करते हैं वाट इस लॉजिक की, तो क्या है ये वर्ण जैसे कि मैं शत्री हूँ, आप वैश्य हैं, बनिये हैं, वो शूद्र है, हरीजन है, वो ब्रहामन है, तो क्या कारण है इस कास्सिस्टम का, क्यों इनको वर्णो किया हुआ है, क्यों लोगों को बहुत सारी कास्ट में विभाज़त किया हुआ है, और ये कहां से उत्पन हुई, तो basically माना जाता है कि वर्णों की उत्पत्ती राजा मनु ने करी थी, ताकि जो इस समाज में जिस चीज का उसमें गुण है, उसके हिसाब से उसका वर्ण हो वर्णों का मतलब है कि जो मेरे अंदर का गुण है, जिस चीज में मैं बहुत अच्छा हूँ, उसके हिसाब से ये बांट लिया जाएगा कि आपका वर्ण कौन सा है, आप क्या करते हैं, आपको क्या सूट करता है, तो इसका टेस्ट भी किया जाता था, कि जब बच्चा ब करना लीजे, क्योंकि इसमें दूसरों के लिए करने का भाव बहुत जादा है, और इसको उस चीज की प्रसिद्धी भी नहीं चाहिए, हम ऐसे देखते हैं, ओह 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 ओ, ये तो शूदर प्रजाती का है, यह यह हरीजन है, पर आक्चली दोस्तों ऐसा नहीं है, इसका मतल करना चाहता, वो एक हरीजन करता है, आपके ससाइटी को क्लीन करता है, आपके अंदर स्वच्छता फैलाता है, आपके अच्छे फ्रेश नहीं जजबात मिलें, एक शुरुवात एक अच्छी हो, यह होता है हमारा हरीजन, अधे सेम टाइंग मेरे अंदर लडने का मर मिटन का जजबा है अपना अरे देश के लिए, उसके बॉर्डस को प्रोटेक्ट करना चाहता हूं, कुछ करना चाहता हूं, तो वो शत्रिय है, और जिसका दिमाग बहुत तेज चलता है, उसकी बुद्धी बहुत प्रखर है, वो ब्रामन है, तो वर्ण बाइब बर्थ नहीं हो होता है, आप में किस तरह की शमताई है, उससे वर्ण निर्धारत होता है, तो ये बात की पंडित का बेटा पंडित और शत्रिय का बेटा शत्रिय, ये तो हमने इवेंचुली अपनी ससाइटी से उसको बहुत ही डॉग्माटिक तरीके से बना लिया है, या उसको हम एक पर है, या कलम है, शूद्र की कोई चीज है, सफाई की कोई आइटम है, और व्यपारी का पैसा रग दिया जाता था, और बच्चा जिस चीज को उठा लेता था, यही माना जाता था, यही इसका गुन है, यही इसका वर्ण है, पर धीरे-धीरे करके, जनेरेशन ओवर यह स्पेस भी नहीं देते हैं अपने बच्चों को, कि वो चूज कर लें, कि अपने गुण के हिसाब से वो एक अलग फील्ड चूज कर लें, और अगर बच्चा कर लेता है, तो बहुत कम पेरेंट्स होते हैं, जो उसीज का सपोर्ट करते हैं, और बच्चा भी कही पर तो मेरे पिताजी ऐसे हैं, तो मैं यही करूँगा, यह मेरा family business है, यह मेरा family का व्यपार है, यह मेरे even पंडिताई भी ऐसे ही होने लग गए आज कल कि पंडित का बेटा पंडित, चाहे उसको उसको उपने पिताजी जितना जिना ग्यानना हो, और चाहे पिताजी को भी बोस्ति हमने जाती में बहुत उंचि नीच इस तरह का भी क्रियेट कर लिया है इसका कोई लॉजिक ही नहीं है हम यह देखते हैं कि ब्रह्मन हो मतलथ यह उंची जाती का वर्न बेलाज इसका यह मतलब नहीं तो यह मतलब है कि यह बन्द बैठ के अपने दिमाग को यूज़ करके इस तरह की रंड नीती बना सकता है या इस तरह से अपने दिमाग को यूज़ कर सकता है इतना प्रकर है कि इस तरह की इन्वेंशन्स कोई और नहीं कर पाएगा और चाहे वो किसी भी अर्थ व्यवस्ता में हो आपके शास्त्रों में हो, किसी भी प्रकार की फील्ड में इसको रख लीजे, तो यह दिमाग के टैंजेंट से उसको यूज कर लेगा विलाज हम यह कहते हैं कि ओहो यह देखो यह शूद्र है ओहो यह तो निश्ली जाती का व्यक्ति है नहीं शूद्र वो व्यक्ति है जिसके अंदर कुछ ना चाहने की इच्छा होते हुए भी अपना सर्वस्व समत्रवित करने के लिए वह तैयार है तो जिसमें सबसे उस्था को चला सके जो रिस़्ोर्स फुल है और जो पावर्फुल है और जो रिस्वोर्स को सर्क्यूलेट कराके चक्का कभी रुखने नहीं देता वो वियापारी है । जो दिमाग जिसका तीष्ण है वो ब्रामण है तो अपने बच्चे का वर्ण पहचानिये उसका कश्मकश में जीते हैं अपने अंदर स्ट्रगल करते हैं तो पहले देखिए कि आपके जजबाद आपको किस तरफ धकेलते हैं फिर उस हिसाब से अपना वर्ड में चूज़ करिए धन्यवाद